जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं अभिसार शर्मा। मैं तो नहीं भूला हूं कि दिल्ली के अंदर किस तरह से ऑक्सीजन की कमी थी। हम में से कई लोगों को ऑक्सीजन के लिए मिन्नतें करनी पड़ रही थी दिल्ली और आसपास के इलाकों में। मैं तो नहीं भूला हूं कि दिल्ली के कम से कम दो अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी के चलते वहां पर कई लोगों की मौत हो गई थी। मैं बिल्कुल नहीं भूला हूं कि दिल्ली हाईकोर्ट की दखल करने के बाद ही दिल्ली को, केंद्र सरकार को ऑक्सीजन मुहैया करानी पड़ी थी। और सबसे बड़ा सवाल, क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जानबूझकर ऑक्सीजन को लेकर एक संकट पैदा करेंगे जिससे लोगों की जान जाएगी? क्या भारतीय जनता पार्टी यह आरोप लगा रही है? क्या इस देश का कोई मुख्यमंत्री ऐसा कर सकता है जानबूझ के जिससे लोगों की जान जो है वो खतरे में आए, लोगों की जानें जाएं? मैं आपको बताता हूं मैं आपसे क्यों ये बातें कह रहा हूं, क्योंकि एक कथित तौर पर एक पैनल है सुप्रीम कोर्ट का, और कथित तौर पर इसलिए क्योंकि वो पैनल की रिपोर्ट अब तक किसी ने नहीं देखी है। इस पैनल में कौन-कौन है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। सुप्रीम कोर्ट के इस ऑक्सीजन ऑडिट पैनल में हैं एम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रणदीप गुलेरिया, दिल्ली सरकार के principal home secretary Bhupinder Bhalla, Max health care के डायरेक्टर डॉक्टर संदीप बुद्धिराजा और यूनियन जल शक्ति मिनिस्ट्री के जॉइंट सेक्रेटरी सुबोध यादव। ये तमाम लोग इसके अंदर हैं और भारतीय जनता पार्टी का यह दावा है कि इस समिति ने यह कहा है कि अरविंद केजरीवाल सरकार ने एक नहीं, दो नहीं बल्कि चार गुना ज्यादा बढ़ा चढ़ा के दिल्ली की जो जरूरत थी ऑक्सीजन को लेकर वो पेश की। अब भारतीय जनता पार्टी यहां पर यह कह रही है कि इसके चलते जो बाकी राज्य थे जहां ऑक्सीजन के चलते लोगों की मौत हो गई, उसकी जिम्मेदारी किसी और पर नहीं बल्कि खुद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर है। क्या कहा मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के ऊपर भारतीय जनता पार्टी प्रवक्ता sambit patra ने, आप खुद सुनिए।
अरविंद केजरीवाल जी ने डिमांड किया था 1140 मीट्रिक टन का। उनका कैलकुलेशन का तरीका था, उन्होंने अपने तरीके से कैलकुलेट किया और कहा कि हमें एक हजार 140 मैट्रिक टन ऑक्सीजन चाहिए। मगर जब बाद में सभी दिल्ली के अस्पतालों से डाटा इकट्ठा किया गया कि दिल्ली के अस्पतालों ने वास्तविक रूप में अपने चरम पर कितना ऑक्सीजन इस्तेमाल किया उस दिन का, तो मालूम पड़ा वो मात्र 209 मैट्रिक टन था। कहां अरविंद केजरीवाल जी कह रहे थे हमें आवश्यकता है 1140 और कहां वो 209 निकला।
अब जाहिर सी बात है, इस मुद्दे को लेकर आम आदमी पार्टी सरकार बहुत नाराज है। manish sisodia ने यह तक कह दिया है और वो पत्रकारों से कह रहे हैं कि वो रिपोर्ट कहां है, भारतीय जनता पार्टी से पूछा जाए। वो ये भी दावा कर रहे हैं कि मैंने इस समिति में तमाम लोगों से बात की है और उन्होंने कहा कि हमने किसी भी ऐसी रिपोर्ट पर दस्तखत नहीं किए। क्या कह रहे हैं manish sisodia, आप खुद सुनिए।
मैं चुनौती देके कहता हूं कि रिपोर्ट लाइए, कहां है वो रिपोर्ट जिसको ऑक्सीजन ऑडिट कमेटी के सदस्यों ने अप्रूव किया हो और जिसको ऑक्सीजन ऑडिट कमेटी के सदस्यों ने साइन किया हो। लाइए वो रिपोर्ट कहां है। झूठ की इंतहा होती है, झूठ और मक्कारी की इंतहा होती है और भारतीय जनता पार्टी उस झूठ और मक्कारी की इंतहा पे पहुंच गई है, चरम पे पहुंच गई है। ये मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है सब जुडिशस से, और मैं कहना चाहता हूं कि सबजुडिस, सबजुडिशियस मामलों में इस तरह के षड्यंत्र ठीक नहीं है।
और यही नहीं, manish sisodia ये भी कह रहे हैं, आपके सामने ट्वीट है, मीडिया के मित्रों से मेरा आग्रह है कि bjp के उस तथाकथित रिपोर्ट की ऑडिट कमेटी के सदस्यों द्वारा साइंड अप्रूव्ड कॉपी तो मांगिए, जिसके बारे में bjp बरगलाने की कोशिश कर रही है। मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट की बनाई समिति का है, bjp हेडक्वार्टर में बनी किसी समिति का थोड़े ही है। आज मैं आपके सामने कुछ सवाल रखना चाहता हूं। यह रिपोर्ट देखिए दोस्तों, गुजरात भी सुप्रीम कोर्ट के सामने जाता है और गुजरात, गुजरात मॉडल वाला गुजरात भाई, और वो कहता है wrote to centre for hike in oxygen allocation, यानी कि गुजरात भी कह रहा था कि ऑक्सीजन की कमी है, सुप्रीम कोर्ट से वो गुजारिश कर रहे थे। कौन सा गुजरात? जहां पर bjp की सरकार है। कौन सा गुजरात? जहां पर मुख्यमंत्री एक जमाने में प्रधानमंत्री narendra modi हुआ करते थे। और यही हमने तमाम राज्यों में कहा। मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं bjp से, क्या आप ये कहना चाह रहे हैं कि पूरे देश में कमी सिर्फ और सिर्फ अरविंद केजरीवाल की वजह से हुई? और सबसे बड़ा सवाल जिसका जवाब आपको देना है, आप और हम जो दिल्ली में रहते हैं, हम सब जानते हैं कि कई जगहों पर कमी थी ऑक्सीजन की, कई जगहों पर ऑक्सीजन के सिलेंडर्स की कालाबाजारी हो रही थी, कई जो बेबस रिश्तेदार थे उन्होंने तीन तीन चार चार गुना ज्यादा दिया ऑक्सीजन के, अ, टैंक्स के लिए।
और फिर दिल्ली हाई कोर्ट में जब यह मामला पहुँचा तो दिल्ली हाई कोर्ट ने लताड़ लगाई केंद्र सरकार को और केंद्र सरकार को फिर तमाम जो हॉस्पिटल्स थे उन्हें ऑक्सीजन मुहैया कराना पड़ा। भाजपा एक बहुत गंभीर लगा, आरोप लगा रही है अरविंद केजरीवाल पर। क्या एक मुख्यमंत्री जानबूझकर ऐसा संकट पैदा करेगा जिससे लोगों की जान जाएगी? बताइए, क्या यह हकीकत हो सकता है? मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इसको लेकर जो तस्वीर है वो साफ होगी, पारदर्शी होगी, क्योंकि दिक्कत क्या है, इस सरकार के साथ कुछ भी पारदर्शी नहीं है। मोदी सरकार के साथ कुछ भी पारदर्शी नहीं है। और अरविंद केजरीवाल और मोदी सरकार में जो एक समानता है ना, दोनों प्रचार के जरिए अपनी बात रखते हैं, करोड़ों रुपए दोनों प्रचार के जरिए खर्चते हैं। मगर जो अरविंद केजरीवाल पर उन्होंने आरोप लगाया वो बहुत गंभीर है, इस पर यकीन मुझे नहीं होता फिलहाल। मगर जो मुद्दा मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि हमने देखा, चाहे ऑक्सीजन प्लांट्स को लेकर टेंडर जारी करने की बात हो, इस सरकार ने आठ महीने की देरी की, चाहे वैक्सीनेशन हासिल करने की बात लेकर हो, बाकी देशों ने मई में जो है वैक्सीनेशन के लिए अर्जी डाल दी, हमने मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, जनवरी में जाके वो भी दो वैक्सीन्स के लिए। और जब rahul gandhi ने मुद्दा उठाया जिसमें उन्होंने कहा कि भाई बाकी देश जो हैं और बाकी वैक्सीन्स भी हैं दुनिया में, आप वो भी मंगाइए, पहले तो rahul gandhi को दलाल कहा उन्होंने वैक्सीन कंपनीज का, फिर बाद में उन्होंने वही किया। और फिर यह भी कह लेना कि हमने तो बगैर वैक्सीनेशन के जीत ली कोरोना के खिलाफ जंग, और ये मेरे शब्द नहीं है, प्रधानमंत्री के खुद के शब्द हैं। तो दिक्कत क्या है ना दोस्तों, जब हमारे सामने तमाम मिसाल हों तो bjp की किसी भी बात पर विश्वास करना मुश्किल हो जाता है। भारतीय जनता पार्टी ने बार-बार अपने प्रचार तंत्र का इस्तेमाल किया है झूठ बोलने के लिए, गलत बयानी करने के लिए, और ये जो ये आरोप लगा रहे हैं अरविंद केजरीवाल के ऊपर, ये बहुत ही गंभीर आरोप है। मैं चाहता हूँ इसकी पड़ताल हो, मैं चाहता हूँ हकीकत सामने उभर कर आए, क्योंकि आप एक मुख्यमंत्री पर लोगों की जान लेने का आरोप लगा रहे हैं, एक बहुत गंभीर आरोप है। पलट के यही आरोप आप पर लगाया जा सकता है। आपने जो ऑक्सीजन को लेकर मजाक किया, आपने जिस तरह से दिल्ली को ऑक्सीजन मुहैया नहीं कराई और फिर दिल्ली हाईकोर्ट को दखल देना पड़ा, ये तमाम चीजें हमारे सामने हैं। इस वक्त भारतीय जनता पार्टी सरकार एक बार फिर सभी राज्यों से इस तरह का टकराव ले रही है, मगर हकीकत कुछ और है। हकीकत क्या मैं आपको बताता हूँ। कोरोना की तीसरी लहर को लेकर एक चिंता बन, बनी हुई है। कल ही मैंने अपने शो में आपको बताया था, और क्या बात बताई थी कल मैंने अपने एक शो में बताया था कि कई वैज्ञानिक ये कह रहे हैं कि अभी तो हमें यही नहीं पता कि ग्रामीण भारत के अंदर कोरोना का क्या प्रभाव हुआ है, कोरोना की दूसरी लहर का। तो अभी तो दूसरी लहर ही खत्म नहीं हुई है और अब एक नया वेरिएंट आया है कोरोना का, जिसका नाम है delta plus वेरिएंट।
उसको लेकर वैज्ञानिकों में राय बटी हुई है। कुछ वैज्ञानिक कह रहे हैं कि इसका वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन का इस वेरिएंट पर कोई असर नहीं पड़ता, मगर कुछ वैज्ञानिक कह रहे हैं कि हां पड़ता है। वो तीसरी लहर है अब सामने, और भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है? वो अरविंद केजरीवाल पर हमला बोल रही है। दुख की बात यह है कि यह केंद्र सरकार की ज़िम्मेदारी है कि वो राज्यों के साथ सामंजस्य काम करे, उनके साथ साझेदारी कायम करे, वो पूरी तरह से नदारद है। bjp सरकार गैर भाजपा राज्यों के साथ किसी तरह की कोई साझेदारी नहीं करना चाहती है। मैं आपको बता दूँ, जो कोरोना की तीसरी लहर है दोस्तों, ये एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन रहा है। rahul gandhi ने यह मुद्दा उठाया, आपके सामने उनका यह बयान, वो कह रहे हैं delta plus वेरिएंट पर मोदी सरकार से सवाल, इसकी जाँच और रोकथाम के लिए बड़े स्तर पर टेस्टिंग क्यों नहीं हो रही, वैक्सीन इस पर कितनी प्रभावशाली है, वह पूरी जानकारी कब मिलेगी, तीसरी लहर में इसे नियंत्रित करने का क्या प्लान है। ये तमाम मुद्दे बहुत जरूरी हैं दोस्तों, और वो इसलिए जरूरी हैं क्योंकि आपको मैं दो खबरें बताना चाहता हूँ। सबसे पहले ये खबर देखिए दैनिक भास्कर की, देश में delta plus के 40 केसेस, देश के वैज्ञानिक आज इस वेरिएंट की स्थिति पर चर्चा करेंगे। राहुल का सरकार से सवाल। यहां पर delta plus वेरिएंट में भारत जो है पूरी दुनिया में दूसरे नंबर पर है। आपके सामने ये ग्राफिक, अमेरिका नंबर वन और भारत इस वक्त दूसरे नंबर पर है। खबर क्या कहती है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट delta plus को लेकर चिंताएँ बढ़ती जा रही हैं। देश में अब तक इस वेरिएंट के 40 केसेस सामने आ गए हैं। सबसे ज्यादा महाराष्ट्र में 21 हैं, दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, यहां 7 केसेस हैं और 2 लोगों की मौत हो गई है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा चिंताजनक बात, यहां 2 लोगों की मौत हो गई है delta plus वेरिएंट से। अब चिंता की बात उत्तर प्रदेश से, हालाँकि उत्तर प्रदेश में अभी एक ही मामला बताया जा रहा है। उत्तर प्रदेश पर मंडराया delta plus वेरिएंट का खतरा, नागपुर से लखनऊ पहुँचा यात्री कोरोना पॉजिटिव निकला, सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा गया, पुष्टि हुई तो यह प्रदेश का पहला केस होगा। प्रॉब्लम क्या है ना दोस्तों, अगर ईश्वर ना करे, अगर उत्तर प्रदेश में मामला फैल गया तो वहाँ की सरकार तो जवाबदेही में विश्वास ही नहीं करती है, वहाँ तो पूरे मामले को दबा दिया जाएगा, जैसा कि हमने कोरोना की दूसरी लहर में देखा था। और अब भी सरकार क्या कर रही है, देखिए rahul gandhi जो सवाल उठा रहे हैं वो बहुत वाजिब सवाल है कि आपकी तैयारी क्या है। तैयारी के नाम पर यहाँ पर राज्यों को निशाने पे लिया जा रहा है, राज्यों को टारगेट किया जा रहा है। आपके सामने हकीकत है, क्या हम इस बात से मुँह मोड़ सकते हैं?
मैं बार बार कह रहा हूं, और अब मैं अपील इस सरकार से नहीं कर रहा हूं, अब मैं अपील आपसे कर रहा हूं। आप में से कई लोग, मैं मार्केट गया था, मैं देख रहा था कई लोग दोस्तों मास्क नहीं लगाए हुए थे। सुबह मैं वॉक करने जाता हूं, कई लोगों का मास्क यहां पर ठोड़ी पे रहता है, चिन पे रहता है। एक नहीं दो मास्क लगाइए। जब भी बाहर से आइए हाथों को धोइए साबुन से अच्छे से, डिसइंफेक्टेंट से हाथों को धोइए। और अगर आप काफी देर तक बाहर हैं तो आइए, अपने कपड़े उतारिए, अच्छे से नहाइए, धोइए, क्योंकि आपके घर के अंदर कई लोग हैं, आपके बुजुर्ग मां-बाप होंगे, आपके बच्चे होंगे, आपके अपने रिश्तेदार होंगे। आप नहीं चाहते हैं कि आपकी वजह से उन्हें भी हो। आप यानी वो लोग जो इस वक्त बाहर हैं, जो बाहर घूम रहे हैं, आज ये एक बहुत बड़ी चिंता का सबब है। वाकई चिंता इस बात को लेकर है कि केंद्र सरकार की नीति है क्या, क्योंकि सूत्रधार तो केंद्र सरकार ही है ना। तमाम चीजों को सेंट्रलाइज तो केंद्र सरकार नहीं कर लिया था, इसलिए जवाबदेही उनकी बनेगी। अरविंद केजरीवाल ने अगर वाकई एक ऐसा किया है तो यह बहुत बड़ा अपराध है। मगर दिल्ली में हमने हालात देखे थे, दिल्ली में वाकई ऑक्सीजन की कमी थी, और अगर 1000 मीट्रिक टन था दिल्ली सरकार के पास और अगर उसकी जरूरत 200 मीट्रिक टन थी, तो क्या आपको लगता है इतने लोग मरते ऑक्सीजन की कमी की वजह से? और यह काम अरविंद केजरीवाल जानबूझकर होने देते, यह बहुत ही गंभीर आरोप है। दोस्तों आज बोल में मैं एक और मुद्दा उठा रहा हूं, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं हमारे कार्यक्रम का नाम है बोल के लब आजाद हैं तेरे। हमारे कार्यक्रम का फलसफा यह है कि हम सत्ता से सवाल करते हैं बगैर डरे। हम उनसे वो सवाल करते हैं जो आपसे जुड़े हुए हैं, इस देश की जनता से जुड़े हुए हैं। और आज का दिन क्यों अहम है मैं आपको बताता हूं। आज से 46 साल पहले स्वर्गीय इंदिरा गांधी ने देश के लोकतांत्रिक मूल्यों को कुचलते हुए आपातकाल लगा दिया था करीब 21 महीने तक, 21 मंथ्स। चाहे अदालतें हों, न्यूज़पेपर्स हों, यानी कि मीडिया, चाहे तमाम संस्थाएं पूरी तरह से रौंदी जा चुकी थी। मुझे यह उम्मीद थी कि दोस्तों कि उससे सीख लेकर हम अपने लोकतंत्र को मजबूत करेंगे, मगर पिछले 7 साल से जो हो रहा है <laughs> उससे तो ऐसा लगता है कि अगर इंदिरा गांधी को पता होता कि इस तरह से देश की मीडिया को काबू में लाया जा सकता है, देश की अदालतों को काबू में लाया जा सकता है, तो जाहिर सी बात है वो भी आपातकाल नहीं लगाती। दरअसल ये बात मनोज झा कह रहे थे, राज्यसभा सांसद हैं, तो बहुत दिलचस्प बात है कि इंदिरा गांधी को पता होता कि इस तरह से आपातकाल लगाया जा सकता है देश में, तो वो भी औपचारिक तौर पर आपातकाल नहीं लगाते। मैं आपका ध्यान खींचना चाहूंगा इन दो चेहरों की तरफ, देश के गृह मंत्री amit shah और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath. गृह मंत्री amit shah क्या कह रहे हैं?
आपातकाल पर इनकी टिप्पणी है। एक परिवार के विरोध में उठने वाले स्वरों को कुचलने के लिए थोपा गया आपातकाल आजाद भारत के इतिहास का एक काला अध्याय है। 21 महीनों तक निर्दयी शासन की क्रूर यातनाएं सहते हुए देश के संविधान और लोकतंत्र की रक्षा के लिए निरंतर संघर्ष करने वाले सभी देशवासियों के त्याग और बलिदान को नमन। अमित जी, उस वक्त तो आपातकाल तो, तो मान लिया, आज क्या है मुझे बताइए ना मुझे। हुँ? आज क्या है? इन शहरों पर गौर कीजिए। दीवांगना कलिता, नताशा नरवाल, आसिफ आसिफ इकबाल तन्हा, तिशा रवि, इन्हें आपने जेल में डाल दिया था। कुछ तो एक एक साल तक जेल में थे और फिर अदालत ने यह कहकर इन्हें रिहा किया कि आपने जो अभिव्यक्ति की आजादी है जो कि लोकतंत्र में होने होनी चाहिए उससे आपने रौंद दिया। क्या हो रहा है पिछले सात साल में? पिछले सात साल में क्या हो रहा है अमित जी, मैं आपको बताता हूं। एक शख्स सवालों का जवाब ना दे सके तो वो शख्स पिछले सात साल से एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाया। मैं नहीं भूला हूं अमित जी, 2019 के चुनावों से पहले आप और मोदी जी बैठे थे भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में। पत्रकार मोदी जी से सवाल कर रहे थे और मोदी जी आपकी तरफ इशारा कर रहे थे। आजाद भारत के इतिहास में ऐसी तस्वीर, दुनिया में ऐसी तस्वीर नहीं होगी कि लोग प्रधानमंत्री से सवाल पूछ रहे हो, प्रधानमंत्री सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं। आप लोगों को क्या लगता है कि सवालों का जवाब देना ये, ये आपका एकाधिकार है? यानी कि आपका मन होगा तो आप सवालों के जवाब देंगे, आपका मन नहीं होगा तो आप सवालों के जवाब नहीं देंगे। ये लोकतंत्र नहीं होता है। कृपया उस आपातकाल का नाम लेकर जो आज कर चल रहा है अमित जी, उसे जस्टिफाई मत कीजिए, उसे सही मत ठहराइए। पत्रकार जब सवाल करते हैं तो उन्हें आप नौकरी से निकलवा देते हैं, उनके लिए ऐसे हालात पैदा कर देते हैं कि वो नौकरी छोड़ दें। और यह मत सोचिए ये आपकी बहादुरी है, ये कायरता है, ये कायरता है, क्योंकि आप उस पॉलिटिकल पार्टी से आते हैं जहां जिसके इतिहास में बहुत ही बेहतरीन वक्ता और प्रवक्ता रहे हैं। आज आपके प्रवक्ता सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं, गाली गलौच पे उतर आते हैं। आजकल क्या चल रहा है मुझे बताइए ना, क्या यह आपातकाल नहीं है? अब मैं आपको बताता हूं yogi adityanath ने क्या कहा। <laughs> वर्ष 1975 में आज ही के दिन कांग्रेस पार्टी ने भारत के महान लोकतंत्र पर कुठाराघात कर देश पर आपातकाल थोपा था। मैं उन सभी पुण्यात्मा सत्याग्रहियों को नमन करता हूं जिन्होंने आपातकाल की अमानवीय यातनाओं को सहकर भी देश में लोकतंत्र की पुनर्स्थापना में सहयोग दिया था। जय हिंद। बिल्कुल जय हिंद योगी जी, मगर आज मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं।
वो तो आपातकाल था। आजकल क्या हो रहा है उत्तर प्रदेश में? ये तस्वीर देखिए, रातों रात हाथरस की गुड़िया के शव को जला दिया गया था। आपके मुलाजिम, आपके अधिकारियों ने यह तक कह दिया था कि उसके साथ बलात्कार नहीं हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों का उल्लंघन करते हुए। वो माँ चीखती रही, चिल्लाती रही कि मुझे अपनी बेटी के शव पर मेहंदी लगाने दो, आपने वो तक नहीं होने दिया, क्योंकि आप नहीं चाहते थे यह मामला आपके लिए किसी तरह का कोई पॉलिटिकल एम्बैरेसमेंट लाए। यह लोकतंत्र है। पवन जायसवाल, इस पत्रकार का सिर्फ यह दोष था कि इसने एक स्टोरी की थी कि मिड डे मील स्कीम्स में किस तरह से हमारे बच्चों को खराब खाना मिल रहा है। इस आदमी को इस कदर परेशान किया गया, इस कदर परेशान किया जिसकी कोई कल्पना नहीं है। Retired IAS officer Surya Pratap Singh, सात एफआईआर, छह या सात, सात एफआईआर की जा चुकी है इनके खिलाफ, सिर्फ इसलिए कि ये ट्विटर पर सवाल उठा रहे हैं। सिद्दीक कप्पन हाथरस की खबर करने के लिए ये और इनके तीन साथी गए थे, आपने इन्हें जेल में बंद कर दिया है उन कानूनों के अंतर्गत जो आतंकवादियों पर लगाई जाती हैं। Doctor Kafeel Khan, Gorakhpur medical college का एक डॉक्टर, आपने इन्हें रासुका के अंतर्गत करीब आठ या नौ महीने तक जेल में रखा और फिर जब ये रिहा हुए तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहकर रिहा किया कि इन्होंने जो भाषण दिया था वो तो सांप्रदायिक एकता की मिसाल है। अदालत आपको बार-बार आईना दिखा रही है, इसलिए जब आप आपातकाल जैसी बातें करते हैं तो मैं ये चाहूँगा कि आप अपने प्रशासन को यह आईना दिखाएँ कि पिछले चार साल में लोकतंत्र के नाम पर किस तरह का खेल उत्तर प्रदेश में किया जा रहा है। नागरिकता बिल के, के खिलाफ जो लोग संघर्ष कर रहे थे उन्हें किस बेरहमी के साथ गोली से मार दिया गया था। आप चाहते तो उन्हें चोटिल कर सकते थे। यह लोकतंत्र कैसे हो सकता है मुझे बताइए? यह लोकतंत्र किसी भी सूरत में नहीं हो सकता। इसलिए ना माननीय गृह मंत्री अमित शाह को और ना माननीय मुख्यमंत्री आदित्यनाथ को यह अधिकार है कि वो अपने मौजूदा शासन पर नजर डाले बगैर 1975 के आपातकाल पर सवाल उठा सकें। जी नहीं, पहले इस हकीकत पर गौर कीजिए, इस पर जवाबदेह बनिए। आप तो जवाब भी नहीं देते हैं, आप तो जवाब भी नहीं देते हैं, आप तो उसे भी बुलडोज कर देते हैं। सच है या नहीं है बताइए, सच है या नहीं है? बोल बोल के लब आजाद है तेरे। नमस्कार।